Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो Video लेकर आया हूँ, देखिए बात करेंगे Pharma सेक्टर के एक बड़े ब्रांड की। नेशनल ही नहीं मैं कहूँगा बल्कि इंटरनेशनल ब्रांड ये है, Pharma सेक्टर का बड़ा नाम है और इसको समझेंगे, देखने की कोशिश करेंगे और अगर करेक्शन और आती है तो मज़ेदार इंटरेस्टिंग होगा ये स्टॉक। तो चलिए डिटेल में समझेंगे। बड़ा स्टॉक है और बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन, लेकिन स्टॉक का प्राइस काफ़ी नीचे अभी के टाइम पे है। थोड़ा सा मूवमेंट स्टार्ट किया है ऑलरेडी, तो समझेंगे डिटेल में प्राइस सेक्शन के माध्यम से। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस सेक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। प्राइस सेक्शन की सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए मैं आपको क्यों कहता हूँ ये सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस सीरीज़ में अपने आप में बेसिक चीज़ें हैं, बहुत ही बेसिक चीज़ें, लेकिन इस सीरीज़ का इम्पैक्ट आपको तब समझ में आएगा जब आप प्रैक्टिस करने लग जाओगे। इस सीरीज में ये मान के चलिए कि 10 से 20% का देखने का काम है, लर्निंग का काम है, लेकिन वो लर्निंग जब आपके माइंड में सेट होगी वो 80% का काम है, 80%। क्योंकि प्रैक्टिस से ही, देखिए मेरा अपना मानना है, प्रैक्टिस जो है वो 80-90% जो है वो प्रैक्टिस से ही है। माइंड को ट्रेन करना है तो माइंड तक डेटा पहुंचाना है, आप मानो या ना मानो। अगर आप टेक्निकल बैकग्राउंड से हैं तो मैं आपको कहूंगा, अगर आप थोड़ा बहुत भी बेसिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के बारे में थोड़ा बहुत भी जानते हैं, मैं क्यों ये बड़े-बड़े नाम ले रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पे वो उस एग्जाम्पल से आप समझ जाओगे। वहाँ पे अगर किसी एक चीज़ को, पर्टिकुलर चीज़ को ट्रेन करना है, एक एआई मॉडल को ट्रेन करना है, तो क्या चाहिए, उसको डाटा देना होता है, सैम्पल साइज, उसको अलग-अलग साइज का डाटा देना होता है पैरामीटर के बेसिस पर, तभी वो डिसीजन ले पाता है। आज की डेट में तो एआई और मशीन लर्निंग का ही काम है, है कि नहीं है? तो वही सेम मॉडल जो हमारे माइंड में लगता है वही तो वहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। माइंड को कैसे ट्रेन करोगे आप खुद सोचिए। एक बच्चा जब सीखता है चीज़ें धीरे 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 करके एक्सपीरियंस के साथ, जब उसके माइंड में डेटा पहुँचता है, उन सिनेरियोज को देखता है, वो समझता है, फिर जाके वो डिसीजन ले पाता है। तो वही सेम सिचुएशन यहाँ पे है। मार्केट में अभी नए हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, टाइम स्पेंड करना पड़ेगा प्रैक्टिस में। तो प्रैक्टिस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट। चलिए आज जिस स्टॉक की हम बात करने वाले हैं वो बड़ा नाम मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यह है Pfizer. Pfizer Market की दुनिया का, Pharma की दुनिया का बहुत बढ़िया प्लेयर है। 20,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन। आप कहोगे यार ये डेट फ्री स्टॉक है, 20,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन और मतलब ज़बरदस्त ये शेयर, लेकिन हमारी रडार में ये आपसे नहीं है। जब हमें इसमें दो पॉइंट देखने को मिले तब से ये रडार में आ गया। पिछली करेक्शंस को अगर आप देखोगे, देखिए correction rally correction rally correction rally, और अभी क्या चल रही है, करेक्शन। तो ये स्टॉक में हमें दिखा टू पॉइंट सिस्टम। अब ये टू पॉइंट सिस्टम क्या होता है, देखिए पॉइंट नंबर वन, हम टू पॉइंट सिस्टम आपको काफ़ी टाइम से बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से बता रहे हैं। देखिए पॉइंट नंबर टू, हमें दो पॉइंट दिखे और साथ के साथ लोअर लो देखने को मिला, यहाँ पे एक हायर लो देखने को मिला, तो हमें ये क्या मिला, डाइवर्जेंस देखने को मिला, वीकली चार्ट्स पे डाइवर्जेंस। समझिए इस पार्ट को, point number one, point number two, weekly chart पे डाइवर्जेंस, स्टॉक क्या हो गया, रडार में। सबसे पहले तैयारी डेली की साइकिल स्टार्ट हुई, रैली। अब क्या है कि एकदम जबरदस्त तरीके से रैली आई और आरएसआई पहुंच गया आसमानों पे।
आसमान पे पहुंच गया, हल्का सा करेक्शन देके आसमान पे पहुंच गया। लेकिन अब जो है वो अभी पिछले ये दूसरा हफ्ता है, लास्ट वीक भी थोड़ा रेड कैंडल दिखाई थी, अभी दूसरा हफ्ता है और थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि हाँ आ रहा है, आ रहा है, सही ठंडा हो रहा है। तो ये सिचुएशन, तो ये सिचुएशन बहुत दो पॉइंट के बाद ये जो करेक्शन चल रही है ना, तसल्ली वाली करेक्शन चल रही है। मतलब आप छोटे टाइम फ्रेम पे देखेंगे इसको, साइकिल स्टार्ट होती है अक्टूबर के टाइम पे और एक रैली आती है, अमेजिंग रैली मैं इसको कहूँगा। अब आप कहोगे यार ये जब साइकिल स्टार्ट हुई थी अक्टूबर में, अगर उस टाइम पे हमें ये शेयर देखने को मिल जाता तो मज़ा आ जाता। अब आप ज़रा देखिए, ये अक्टूबर का वीडियो है आपके सामने, अक्टूबर बारह का। उम्मीद थी एक रैली दे, फिर करेक्शन आएगी, फिर अपॉर्चुनिटी तैयार होगी। अब अक्टूबर बारह में आपके सामने डेट रखता हूँ, ठीक है, अक्टूबर थर्टीन ट्वेल्व। क्या प्राइस का डेट है आपके पास? ऑलमोस्ट थर्टी नाइन हंड्रेड समथिंग का प्राइस है, है कि नहीं, अक्टूबर ग्यारह बारह का। तो और वो भी बारह को और भी फॉल हुआ था, जब शाम को आया होगा वीडियो आपके पास थर्टी नाइन सिक्सटी एट के आसपास का प्राइस है। करेक्शन चला कई दिन तक। देखिए बड़े टाइम फ्रेम का एक बहुत ही सिंपल सादा जो लर्निंग है वो ये है, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है पेशेंस की। बड़े टाइम फ्रेम पे जब आप जाते हो, आपको ऐसा तो है नहीं कि भाई आज भाग गया कल भाग गया, पेशेंस चाहिए होता है। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि यहाँ रिस्क मैनेजमेंट के लिए पोजीशन के साइज को कम करना पड़ता है। पोजीशन के साइज को कम करके रिस्क मैनेज किया जाता है। क्यों? क्योंकि उससे क्या होता है, आपका डर खत्म हो जाता है। देखिए डर आपको दो तरीके से, एक स्टॉक गिरते टाइम, एक स्टॉक भागते टाइम, दोनों तरीके से डर लगता है, दोनों, दोनों सिचुएशंस में डर लगता है। और कहीं ना कहीं आप इस बात से सहमत होंगे कि स्टॉक गिरने से ज़्यादा डर आपको लगेगा ना स्टॉक भागते टाइम। मतलब जब भागेगा ना तब आप होल्ड नहीं कर पाओगे। क्यों नहीं कर पाओगे? क्योंकि आप जो वो प्रॉफिट को देखोगे है ना, तो वो प्रॉफिट को आप होल्ड नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि अगर आपका पोजीशन साइज ज़्यादा होगा तो वो प्रॉफिट आपको ज़्यादा दिखेगा, तो आप होल्ड नहीं कर पाओगे। उसी तरीके से जब गिरावट आती है, अगर पोजीशन साइज ज़्यादा होता है तो आप उसमें पूरा जो आपका टेक्निकल पॉइंट बेस पर आपने स्टॉप लॉस लगा रखा तो आप होल्ड नहीं कर पाओगे। तो ये दोनों सिचुएशन, ये दोनों जो ग्रीड एंड फियर की सिचुएशन जो मैंने आपको बताई दोनों टाइम पे, ये रिस्क मैनेजमेंट दोनों साइड के काम। इसलिए जो बड़े टाइम फ्रेम की हम बात करते हैं, लंबी दूरी तक होल्ड करना है तो भी पोजीशन साइज कम चाहिए, तो लंबी दूरी तक आप होल्ड कर पाओगे। अब ये देखिए स्टार्ट हुआ। अब ये इंपॉर्टेंट पार्ट, जैसे कूल डाउन की हम बात कर रहे थे, ये कूल डाउन फेज चल रहा है, जैसे ही रिजॉल्व होगा तो बहुत ही बढ़िया। तो ये जो स्टॉक है, अगर मैं वीकली टाइम फ्रेम पे फिर लेके जाऊँ इसको, तो ये कोई ऐसा नहीं कि point number one point number two मिल गया तो भी ये जो स्टॉक है इसके उम्मीद बड़ी है, स्टॉक बड़ा है तो उम्मीद भी बड़ी है। तो कम से कम ये सिचुएशन, ये लेवल है, क्या टारगेट 6000 का पार कर पाएगा?
अमेजिंग है कि नहीं है? बड़ा स्टॉक है। Pfizer नाम तो आपने सुना ही होगा, अगर नहीं सुना तो कोविड के टाइम पे वैक्सीन एंड ऑल, मैं Pharma वालों ने तो इसका नाम सुना होता है। एक और स्टॉक था जो हम बार बार बात करते थे एस्ट्राजेनेका Pharma ने की, और उसने तो बहुत ही बढ़िया बेहतरीन रैली दी। मैं उसको भी आपके सामने रखूंगा और उसका भी अगर आपने Video नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे देंगे, उसको भी देखोगे आप समझोगे बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही बेहतरीन रैली दी वो भी, मतलब अमेजिंग। मैं अगर कहूँ यहाँ पे कि ये सिचुएशन जब यहाँ पे बेस बन रहा था, ये वाला बेस मैं कहूँ इसको, तो जैसे ही ये बेस वापस आया था, यानी कि ये लेवल सिचुएशन है ना इंपॉर्टेंट। उसके बाद फिर जो करेक्शन आई थी, जैसे अभी हम Pfizer में इस फेज के बारे में बात कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, तो उसके बाद जैसे ही ये रिजॉल्व हुआ था 3800 के आसपास, ये स्टॉक हमने आपके सामने प्रस्तुत कर दिया था बिल्कुल सटीक टाइम पे। अगर आपने ये Video नहीं देखा तो जरूर देखें, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, ऊपर आई बटन पे जाके भी एस्ट्राजेनेका वाला भी लिंक आपको देंगे इस टाइम का, और आप देख सकते हो Pfizer कहाँ पे है अभी। Pfizer इन सिचुएशंस पे अभी है, थोड़ा करेक्शन आके Pfizer की सिचुएशन कहाँ पे है देख सकते हो क्लियरली। और अभी Pfizer में थोड़ा फॉल ज़्यादा आ गया था और उम्मीद इतनी फॉल की नहीं थी, वो वीकली पे और नीचे यहाँ पे चला गया, लेकिन इसने तो अमेजिंग, ये देख सकते हो क्लियरली 34,500 के लेवल से जो रैली इसने दी है ऑलमोस्ट 90%, 90% के पार की है। देखिए तो ये छोटी छोटी चीज़ें ज़रूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं कहूँगा लर्निंग पर्सपेक्टिव से। और प्रैक्टिस, देखिए ये सारी चीज़ें आप रिलेट तब कर पाओगे, प्राइस एक्शन सीरीज तो आप देख लोगे, लेकिन रिलेट तब कर पाओगे जब आप प्रैक्टिस करोगे। इसीलिए जो वीकेंड एक्सरसाइज हम कहते हैं आपको, जो रेगुलर यानी कि डे एंड एक्सरसाइज आपको कहते हैं, और साथ के साथ मंथ एंड एक्सरसाइज जो आपको कहते हैं, so those practices are really important. इससे रिलेट कर पाओगे। देखिए तब तक मैं आपको बार बार एक ही चीज़ कहता हूँ कि तब तक आप चीज़ों को जब तक रिस्पॉन्सिबिलिटी या लर्निंग साइड में आप फोकस नहीं करते तब तक क्या होता है, आप चीज़ों को टिप्स या रिकमेंडेशन की तरह लेते हो। तो आप क्या करोगे, ब्लेमिंग का काम करोगे। अगर कोई स्टॉक अभी हमने जैसे मान लीजिए Pfizer हमने डिस्कस किया है ना, अब ये Pfizer यहाँ से कंसोलिडेट करने लग गया या ऐसे हिट हो गया मान लेंगे, है ना। तो अगर आप लर्निंग की तरफ जाते हो तो आप अपॉर्चुनिटी देखोगे कि हाँ क्यों ये नीचे गया, क्या इसका रीजन हो सकता है, है ना। तो आप क्योंकि आपने लर्निंग के ऊपर फोकस किया तो आप उन पॉइंट्स को फोकस करोगे कि ताकि नेक्स्ट टाइम ऐसी सिचुएशन आए अगर तो आए तो मैं अवॉइड कर पाऊँ, मैं इससे क्या सीख रहा हूँ। तो ये लर्निंग के जो पाथ पे चलते हैं तो उसके जो है इम्पैक्ट आपको दे, आप किसी को ब्लेम नहीं कर रहे हो, है ना। लेकिन जब हम टिप्स या रिकमेंडेशन की तरह तरफ जाते हैं तो हम क्या करते हैं, हमारा सीधे सीधे फर्स्ट अटेम्प्ट क्या होता है, सीधे ब्लेम का होता है। ओ यार ये इसने ये स्टॉक बताया था ये भागा नहीं, उसने वो स्टॉक बताया था वो भागा नहीं। ये क्या है, टिप्स या रिकमेंडेशन, ये काफ़ी शॉर्ट टर्म के लिए है, लेकिन जो, जो लर्निंग वाला है वो लाइफ लॉन्ग वाली चीज़ें हैं। तो इसलिए लर्निंग पर हमेशा फोकस रखें, प्रैक्टिस ज़रूर करें। Stock Market में मात्र और मात्र 2000 चार्ट्स के आसपास, 2000 स्टॉक्स के आसपास, जहाँ पे आप जो 100 करोड़ के मार्केट कैपिटलाइजेशन के ऊपर बैठते हैं, जहाँ पे आप प्रैक्टिस करते हो, कोई ज़्यादा नहीं है, बहुत ही कम है।
तो फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस Video को और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा। Video अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। And thank you, thank you for watching the video.